नमस्कार दोस्तों, आप सबका KANPA Education IAS academy में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम अपने इस लेक्चर में बात करेंगे agriculture produce marketing committee act controversy के बारे में। दोस्तों यहां पर हम शॉर्ट फॉर्म में इस कंट्रोवर्सी को APMC Act कंट्रोवर्सी कहेंगे ताकि सुविधा हो। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहां पर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों ही एक दूसरे को कन्फ्रंट कर रहे हैं। तो अपने इस लेक्चर में समझेंगे कि ये कंट्रोवर्सी को लेकर सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट में कौन सही है या कौन गलत। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने तीन इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर मार्केटिंग से रिलेटेड Ordinance इशू किए हैं। यहां पर दोस्तों ये जो एग्रीकल्चर मार्केटिंग से रिलेटेड Ordinance है उनका पर्पज ये है कि जो एग्रीकल्चर में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट लगातार गिर रही है उसको किसी भी तरीके से रोका जाए या फिर एक तरीके से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को बूस्ट किया जाए। तो यहां पर दोस्तों देखिए, जो ये एग्रीकल्चर में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट गिरने का जो मुख्य कारण है वो ये है कि प्रॉफिटेबिलिटी जो होती है एग्रीकल्चर से वो लगातार कम होती जा रही है। तो यहां पर दोस्तों इसी के रिगार्डिंग ये इंपॉर्टेंट रिफॉर्म्स है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो तीनों Ordinance हैं वो हमारे farmers produce trade and commerce promotion and facilitation ordinance 2020 है। ये दोस्तों हमारा APMC Act से रिलेटेड है। इसके अलावा दोस्तों farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm service ordinance 2020, ये दोस्तों जो फार्मर्स हैं ट्रेडर्स के साथ एग्रीमेंट करेंगे या किसी कंपनी के साथ एग्रीमेंट करेंगे उसके रिगार्डिंग ये इंपॉर्टेंट Ordinance है, यानी उसके रिगार्डिंग रूल्स या नॉर्म्स बनाने के लिए। साथ ही साथ दोस्तों जो तीसरा है वो है essential commodities amendment ordinance act 2020। यहां पर दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी एक इंपॉर्टेंट वीडियो में बता रखा है कि इसेंशियल कमोडिटीज एक्ट है क्या। तो यहां पर दोस्तों जब आप इस वीडियो को देखेंगे तो ये पूरा मामला समझ जाएंगे। मैं आपको सिर्फ इतना बता देता हूं कि इस Ordinance के थ्रू अब जो काफी सारे आइटम्स होते हैं इसेंशियल कमोडिटीज एक्ट के अंडर में आते हैं उनको डीरेगुलेट कर दिया गया है। तो फिलहाल दोस्तों ये तीन इंपॉर्टेंट Ordinance है जिसको लेकर के पंजाब गवर्नमेंट काफी ज्यादा अब नाराज है और छत्तीसगढ़ जो गवर्नमेंट है वो भी दोस्तों इसका विरोध कर रही है और इन Ordinance को विड्रॉ करने के लिए कह रही है। और तो और दोस्तों इसके अलावा जो फार्मर्स हैं वो भी दोस्तों इसका अपोज कर रहे हैं। और यहां पर आप दोस्तों देख सकते हैं पंजाब फार्मर जो हैं वो ट्रैक्टर के साथ मार्च करेंगे इन ऑर्डिनेंसेस को रोकने के लिए। तो आखिर इन सब की समस्याएं क्या हैं और यहां पर आखिर ये सारा ओवरऑल इशू क्या है, सब कुछ अपने इस लेक्चर में हम दोस्तों समझेंगे। मेरा नाम है दोस्तों चंदन चौबे और आप यहां पर अपने किसी भी टॉपिक के बारे में अगर पढ़ना चाहते हैं या जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें वो कमेंट सेक्शन में सजेस्ट कर सकते हैं, उस पर हम लेक्चर लेकर आएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आप अब हमें फाइनेंशियली भी सपोर्ट कर सकते हैं। हमारा UPI आईडी है KanpaEducation@ybl और इनमें से दोस्तों आप किसी भी टूल का इस्तेमाल करके हमें पेमेंट कर सकते हैं। आपका छोटा सा भी कंट्रीब्यूशन दोस्तों हमें अच्छा लेक्चर बनाने के लिए इंस्पायर करेगा और साथ ही दोस्तों वीडियो की क्वालिटी एनहांसमेंट में भी हम काफी कुछ कर पाएंगे। तो I hope आप हमारी इस रिक्वेस्ट पर ध्यान देंगे। आइए अपना टॉपिक हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि जो Agriculture Produce Market Committee है वो दोस्तों एक मार्केटिंग बोर्ड है और यहाँ पर ये टोटली जो है स्टेट गवर्नमेंट के ज्यूरिसडिक्शन में आती है। ऐसा क्यों है दोस्तों? क्योंकि एग्रीकल्चर जो है वो एक स्टेट सब्जेक्ट है, इस वजह से। तो यहां पर दोस्तों जो इंपॉर्टेंट इसके अंडर में कमेटी बनाई गई उसका प्राइम ऑब्जेक्टिव ये था कि फार्मर्स को हम लार्ज रिटेलर्स होते हैं उनके एक्सप्लोइटेशन से बचाए, क्योंकि दोस्तों हमारे देश के जो मोस्टली फार्मर्स हैं उन पर काफी ज्यादा कर्जा है और वो एक तरीके से फसल बेचकर उस कर्जे को चुकाने की सोचते हैं। यही उनकी मेन वीकनेस बन जाती है, क्योंकि किसी भी रिटेलर को पता होता है कि फार्मर्स पर काफी ज्यादा कर्जा है और जो इंटरेस्ट रेट है वो काफी ज्यादा हाई है। तो यहां पर फार्मर्स पर एक ऑब्लिगेशन हो जाता है कि वो अपना अनाज बहुत जल्दी बेचना चाहता है और इसी चीज का लाभ उठाकर जो लार्ज रिटेलर्स होते हैं वो एक तरीके से उनको काफी कम पैसे में मनाकर उनसे अनाज ले लेते हैं और बाद में उनको हाई रेट पर बेचते हैं। यानी इस तरीके से फार्मर्स का एक्सप्लोइटेशन होता है। साथ ही साथ दोस्तों जो इसका दूसरा ऑब्जेक्टिव है ये वो ये है कि कंज्यूमर के इंटरेस्ट को भी बचाया जाए। इसके लिए दोस्तों रिटेल प्राइसेस अनाज का ज्यादा ना हो, इस पर भी ये ध्यान देता है। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरी इंपॉर्टेंट कमेटी है उसका फाउंडेशन का सिर्फ एक ही इंपॉर्टेंट प्रोविजन है और वो ये है कि यहां पर फार्मर्स को आकर अपना अनाज बेचना होता है सबसे पहले, और फार्मर से डायरेक्टली कोई भी फूड प्रोसेसिंग यूनिट वाला या एक तरीके से कोई और कॉर्पोरेट जो है वो डायरेक्टली फार्मर से नहीं खरीद सकता अनाज। उसको खरीदना होगा तो जो मंडी में ट्रेडर्स होते हैं जिनको फार्मर्स अपना बेच कर जाते हैं अनाज, उन्हीं से खरीदना होता है। तो यहां पर दोस्तों यही इसका मेन इंपॉर्टेंट प्रोविजन है और एक तरीके से फार्मर्स और कॉर्पोरेट को यहां पर डायरेक्टली नेगोशिएट ना करना पड़े, इसके लिए बीच में गवर्नमेंट इंटरवेन करती है ट्रेडर्स के थ्रू इस मंडी में इंपॉर्टेंट इंप्लीमेंट करके इस पॉलिसी को। अब दोस्तों जो मैंने अभी बोला उसको यहां पर मैंने लिख रखा है इंपॉर्टेंट फीचर्स के तौर पर। तो यहां पर सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर हो गया वो फार्मर हो गया। तो यहां पर फार्मर अपना प्रोड्यूस बेचने आएगा मार्केट में और यहां पर ऑक्शनिंग के थ्रू वो अपना प्रोडक्ट बेचेगा ट्रेडर्स को, इस मंडी में जो ट्रेडर्स होंगे। ये ट्रेडर्स दोस्तों देखिए रजिस्टर्ड ट्रेडर्स होते हैं और इनको यहां पर ऑपरेट करने के लिए लाइसेंस चाहिए होता है। यानी एक तरीके से दोस्तों ये किसी भी तरीके की मनमानी करते हैं तो गवर्नमेंट इनका लाइसेंस रद्द करके इनको मंडी से बाहर कर देगी और उनको काफी ज्यादा नुकसान होगा। तो माल प्रैक्टिस रोकने के लिए यहां पर ऐसा किया गया है।
उसके बाद से दोस्तों जो हमारे थर्ड स्टेक होल्डर हो गए, जिसमें होलसेलर, रिटेलर्स आ गए और फूड प्रोसेसिंग कंपनीज आ गई, वो दोस्तों यहां पर फार्मर से अनाज डायरेक्टली नहीं खरीद सकती, उनको इन ट्रेडर्स के पास आना ही होगा। तो एक तरीके से दोस्तों यहां पर जो फार्मर और एक तरीके से बीच में ये जो थर्ड पार्टी है उनके बीच में नेगोशिएशन करने के लिए ट्रेडर्स को गवर्नमेंट इंटरवेन कर दे रही है और सिंपल यही मॉडल है। इन ट्रेडर्स के थ्रू दोस्तों फार्मर्स को एमएसपी प्लस बोनस प्राइस जो स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करती है एमएसपी के बाद, वो यहां पर डायरेक्टली फार्मर्स को दिलाने की कोशिश करती है गवर्नमेंट ट्रेडर्स से। तो इस तरीके से फार्मर्स के इंटरेस्ट भी सेफगार्ड हो जाते हैं और ये जो ट्रेडर्स होते हैं ये फूड प्रोसेसिंग कंपनी से अपना जो भी फार्मर्स को देते हैं और प्लस इनका जो अपना कमीशन होता है वो एक तरीके से उनसे लेने की कोशिश करते हैं। तो ये ओवरऑल इस तरीके से मॉडल वर्क करता है। अब दोस्तों आखिर इस मॉडल में कमी क्या रह गई जिसके कारण इसमें बदलाव की जरूरत पड़ रही है। तो देखिए दोस्तों यहां पर कुछ ट्रेडर्स होते हैं वो फार्मर्स को पैसे टाइम पर नहीं देते और कभी-कभी ये महीने हो जाते हैं और कभी-कभी साल भी, जिसके कारण दोस्तों फार्मर्स को काफी ज्यादा नुकसान होता है, यानी एक्सप्लोइटेशन होता है। यानी जिस काम को रोकने के लिए ये स्पेशल मंडी बनाई गई थी उन्हीं के कारण इनका एक्सप्लोइटेशन होना शुरू हो जाता है, क्योंकि ट्रेडर्स को भी पता होता है कि फार्मर से कोई और तो अनाज खरीदने वाला है नहीं। इसके अलावा दोस्तों टैक्स बचाने के लिए बहुत सारे जो ट्रेडर्स होते हैं वो फार्मर्स को स्लिप नहीं देते, जिसके कारण फार्मर जो है बैंकों से लोन नहीं ले पाता, यानी यहां पर भी फार्मर्स को नुकसान होता है और अपना टैक्स बचाने के लिए फार्मर्स का नुकसान करा डालते हैं ये ट्रेडर्स। इसके अलावा दोस्तों जो फार्मर्स हैं उनको रिटेल प्राइस का बेनिफिट ही यहां पर नहीं मिल पाता, 25 से 33% तक का ही रिटेल प्राइस का बेनिफिट फार्मर्स को मिल पाता है। इसका मतलब दोस्तों जो कंज्यूमर्स मार्केट में जितने का सामान खरीदते हैं उससे काफी कम जो फार्मर्स को मिलना होता है वो मिलता है, बाकी सारा का सारा कमीशन जो चला जाता है वो ट्रेडर्स को चला जाता है। आपको क्या लगता है कि जो 80 रुपए किलो आपने पिछले कुछ महीनों में प्याज खरीदा था, क्या उससे फार्मर्स को बेनिफिट हुआ? नहीं, फार्मर्स तो अपना 2 या 3 रुपए में ही प्याज बेचकर चला गया था ट्रेडर्स के पास से। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके की धांधलेबाजी इस सिस्टम में देखने को मिल रही थी। इसके अलावा दोस्तों कई बार फार्मर जो हैं वो आते हैं अपना सामान बेचने मंडी में, अपना ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, कॉस्ट ऐड करके और एक तरीके से काफी दूसरी समस्याओं के साथ, लेकिन यहां पर ट्रेडर्स जो हैं वो अनाज लेने से मना कर देते हैं। कई बार वो एमएसपी देने के लिए भी मना कर देते हैं कि हम एमएसपी पे भी आपसे नहीं खरीदेंगे। तो इस तरीके की धांधलेबाजी चलती है क्योंकि यहां पर ट्रेडर्स को राइट्स मिल जाता है और फार्मर्स की किसी भी तरीके की शिकायत पर गवर्नमेंट फटाफट एक्शन नहीं लेती, क्योंकि यहां पर गवर्नमेंट खुद खस्ते में पड़ जाती है कि अगर ट्रेडर्स नहीं लेंगे तो अगर स्टेट गवर्नमेंट उसमें इंटरवेन करेगी तो उनको खुद लेना पड़ जाएगा, उसके लिए पैसे कहां से आएंगे। तो इस तरीके का इररिस्पॉन्सिबल सिस्टम बन गया है।
अब दोस्तों इन्हीं इशू को रिजॉल्व करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये इंपॉर्टेंट Ordinance इशू किया है जिसका नाम है farmers produce trade and commerce promotion and facilitation ordinance 2020। इस इंपॉर्टेंट Ordinance के अंडर में दोस्तों देखिए ट्रेडर्स को पूरी तरीके से हटाने की बात की गई है, और वो कैसे, तो यहां पर सीधा कह दिया गया है कि फार्मर्स को अपना प्रोड्यूस बेचने के लिए अब मंडी में जाने की जरूरत नहीं है, वो अपने हिसाब से किसी को भी यानी किसी को भी बेच सकते हैं। इसका सिंपल मतलब ये हो गया रिटेलर, होलसेलर और जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज हैं उनको अब मंडी से नहीं खरीदना होगा, वो फार्मर से डायरेक्टली एक तरीके से नेगोशिएशन करके सामान खरीद सकते हैं। अब दोस्तों जो पहले वाली सिचुएशन थी कि यहां पर जो एक तरीके से कॉर्पोरेट्स होंगे वो फार्मर्स को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेंगे, तो उसको एड्रेस करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग को अलाउ कर दिया गया है। यानी इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग पे सबको रजिस्टर करना होगा, सेलर हो या बायर। यहां पर सेलर के तौर पर ऑफकोर्सली फार्मर होगा और बायर के तौर पर कोई भी व्यक्ति या कंपनी हो सकती है। अब दोस्तों देखिए यहां पर प्रोसीजर, नॉर्म्स और रूल्स बनाए जाएंगे इस इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग के रिगार्डिंग, और इसको सेंट्रल गवर्नमेंट खुद डिजाइन करेगी। और दोस्तों यहां पर अगर इस इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के जो नॉर्म्स या रूल्स होंगे उसका कोई भी वायलेशन करेगा तो उस पर पचास हजार से दस लाख तक की पेनल्टी लगाने का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा दोस्तों दस हजार पर डे का अलग से भी पेनल्टी लगा सकती है गवर्नमेंट। साथ ही साथ दोस्तों फार्मर्स को पेमेंट फटाफट मिल जाए इस चीज को एड्रेस करने के लिए प्रोविजन किया गया है कि कोई भी जो ट्रांजैक्टिंग पीपल होगा, वो चाहे कोई सा भी स्टेक होल्डर हो, वो फार्मर्स को अगर उससे सामान खरीदता है तो उसी दिन पेमेंट करे या थ्री वर्किंग डेज के अंदर अंदर पेमेंट करे। इसके अलावा दोस्तों जो दूसरे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं वो कुछ इस तरीके से हैं जो स्टेट गवर्नमेंट के अथॉरिटी को डायरेक्टली चैलेंज करते हैं। जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट के अधिकार खत्म हो जाएंगे, वो किसी भी तरीके के फी, सेस या टैक्स जो है वो फार्मर्स, ट्रेडर्स या इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पर नहीं लगा पाएगी। यानी सारा का सारा जो टैक्स लगाने का या फी चार्ज करने का पावर रखना है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने पास रख लिया है। साथ ही साथ दोस्तों जो भी ट्रेड रिलेटेड डिस्प्यूट में एक तरीके से पार्टी इन्वॉल्व होगी तो यहां पर उस डिस्प्यूट को सेटल करने का भी मैकेनिज्म इस Ordinance में दे दिया गया है। सबसे पहले वो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के पास जाएंगे, मजिस्ट्रेट एक कंसिलिएशन बोर्ड अपॉइंट करेगा, वो एक तरीके से डिस्प्यूट को सुलझाने की कोशिश करेगी। अगर तीस दिन के अंदर भी डिस्प्यूट नहीं सुलझता तो फिर मजिस्ट्रेट के पास जा सकते हैं वो अपील करने। तो इस तरीके का पूरा डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म भी है। यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि स्टेट गवर्नमेंट जो मोस्टली अपोज कर रहे हैं उनका अगर आप निजी फायदा देखना चाहते हैं तो वो ये है कि लाइसेंस की जो फी होती है वो काफी बड़ा रेवेन्यू का सोर्स होता था स्टेट गवर्नमेंट के लिए, और ये रेवेन्यू जो है अब उनके हाथ से निकल जाएगा, तो स्टेट गवर्नमेंट ऑफकोर्सली इसको किसी भी तरीके से अपोज करने की कोशिश करेगी। लेकिन फिर भी दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट इसको डायरेक्टली नहीं कह रहे, वो कुछ और इंपॉर्टेंट इश्यूज उठा रहे हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम उसको भी समझने की कोशिश करते हैं।
लेकिन दोस्तों इससे पहले आपको मैं कुछ बेनिफिट्स बता देता हूं इस सिस्टम के। देखिए दोस्तों, इससे प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को भी काफी ज्यादा बूस्ट मिलेगा, क्योंकि दोस्तों पहले ट्रेडर्स के इंटरमीडिएटरी बन जाने के कारण वो फार्मर्स को डायरेक्टली अप्रोच नहीं कर सकते थे, जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज हो गई हमारी, डायरेक्टली अप्रोच नहीं कर सकती थी, लेकिन अब डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं। और यहां पर जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री होगी वो फार्मर्स को अच्छे क्वालिटी के बीज भी एक तरीके से अवेलेबल करा सकती है और उनसे उस तरीके के प्रोड्यूस जो उनको रिक्वायर्ड है उस तरीके से फार्मर्स को स्किल भी करेगी। तो यानी दोस्तों यहां पर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ने की जो प्रोबेबिलिटी है अब ज्यादा हो जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों एग्रीकल्चर का मॉडर्नाइजेशन होगा, यानी एग्रीकल्चर के लिए नई नई टेक्नोलॉजी विदेशों से भी आने लग जाएगी, क्योंकि कोई भी फॉरेन की कंपनी आएगी अगर हमारे देश में एग्रीकल्चर में इन्वेस्ट करने तो वो अपने साथ बाहर की टेक्नोलॉजी भी लेकर आएगी। और दोस्तों यहां पर मंडी में जो कार्टेलाइजेशन था, यानी एक तरीके से जो ट्रेडर्स अपने एक्सक्लूसिव राइट का मिसयूज करते थे, वो सारा कुछ भी खत्म हो गया। साथ ही साथ दोस्तों एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स को भी काफी ज्यादा बूस्ट मिलेगा और फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री भी काफी अच्छी हो जाएगी। नए जॉब अपॉर्चुनिटीज भी क्रिएट होगा दोस्तों, क्योंकि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को बूस्ट मिलेगा और दूसरे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स को भी बूस्ट मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया है कि तीन दिन के अंदर अंदर पेमेंट करना होगा आदमी को अगर वो फार्मर्स के साथ ट्रांजैक्शन कर रहा है, तो इससे टाइमली पेमेंट भी जो होगी फार्मर्स की वो भी एक तरीके से फिक्स हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों एग्रीकल्चर का फॉर्मलाइजेशन भी होगा। ये कैसे होगा दोस्तों? तो सिंपली यहां पर इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग फैसिलिटी का इस्तेमाल होगा। अब दोस्तों जब इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल होगा तो फार्मर्स को जो पहले स्लिप मिलने में दिक्कत होती थी ट्रेडर से, वो खत्म हो गई। और दोस्तों अगर यहां पर एक तरीके से लेखा जोखा रखा जाने लगेगा फार्मर्स के ट्रांजैक्शन का, तो वो क्रेडिट फैसिलिटी के लिए भी इसको इस्तेमाल कर पाएंगे। और साथ ही साथ सोशल सिक्योरिटी जैसे ईपीएफओ, ईएसआईसी इस तरीके के बेनिफिट है, गवर्नमेंट ये भी फार्मर्स को अवेलेबल करा पाएगी। साथ ही साथ दोस्तों इनपुट कॉस्ट में भी काफी ज्यादा कमी आएगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं जो हमारे देश का एमएसपी है उससे काफी कम में जो फॉरेन कंट्रीज के फार्मर्स होते हैं वो अपना क्रॉप उगा पाते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों जो फार्मर्स को एमएसपी मिलती है उतने से भी फार्मर्स का भला नहीं हो पाता, उससे भी ज्यादा इनपुट कॉस्ट का वो एक तरीके से एग्रीकल्चर में लगा देते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमें कितना बड़ा रास्ता ट्रेवल करना है और इसमें ये रास्ता ट्रेवल करने में ये भी जो स्टेप है काफी हेल्पफुल होने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों जो एमएसपी पॉलिसी की बात करके इस पॉलिसी को अपोज करने की कोशिश कर रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट, उनको पता होना चाहिए कि 90% फार्मर्स को एमएसपी का भी बेनिफिट नहीं मिलता गवर्नमेंट के थ्रू, यानी ये एक तरीके से कितना डिजास्ट्रस है आप यहां पर खुद देख सकते हैं।
अब दोस्तों बात करते हैं डीमेरिट्स की कि इस Ordinance के क्या-क्या डीमेरिट है। तो देखिए दोस्तों, इससे एमएसपी को स्क्रैप करने की गवर्नमेंट कोशिश करेगी। बिल्कुल दोस्तों ऐसा पॉसिबल हो सकता है और इसमें कोई भी शक की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहां पर एक तरीके से इनपुट कॉस्ट को कट करने की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है। तो यहां पर एमएसपी को ज्यादा देर तक फॉलो करने की जरूरत ना पड़े फ्यूचर में, ये हो सकता है जो, जो कि एक्चुअली में बेनिफिशियली होगा आने वाले टाइम में। लेकिन गवर्नमेंट अगर शॉर्ट टर्म में यहां पर पल्ला झाड़ लेती है तो इससे फार्मर्स को काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है उसको भी डिसमेंटल करना चाहती है यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी जो एक पॉलिसी है उसमें ऐसा कहा भी है कि एफसीआई को हम एक तरीके से डिसमेंटल करेंगे या जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में कवरेज है उसको हम कम करेंगे। इस पर मैंने लेक्चर भी बनाया हुआ है। साथ ही साथ दोस्तों ये एंटी फेडरलिज्म है। यहां पर दोस्तों ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि एग्रीकल्चर जो है स्टेट गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है, लेकिन इस पर Ordinance लेकर आ गई है सेंट्रल गवर्नमेंट। तो यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट का ये एक्चुअली में कहना है कि जो ट्रेडिंग की बात होती है, जो इंटर स्टेट ट्रेड हो, यानी एक स्टेट से दूसरे स्टेट के बीच में ट्रेड हो, उसको यहां पर डिसाइड करने का जो अधिकार है वो कॉन्करेंट सब्जेक्ट में आता है और वहां सेंटर और स्टेट दोनों ही रूल बना सकते हैं। तो यहां पर दोस्तों एक दूसरा इंपॉर्टेंट ऐसा आर्ग्यूमेंट है, ये कितना सही है या कितना गलत, इसको हम किसी दिन समझेंगे या कोई जब इस पर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट कमेंट करेगा तब उससे हम जान पाएंगे। इसके बाद से दोस्तों Ordinance को अनडेमोक्रेटिक भी कहा जा रहा है, क्योंकि दोस्तों इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट से कोई बातचीत नहीं की और यहां पर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट इतनी बड़ी चीज करना चाहती है एग्रीकल्चर के मामले में तो उसको ये पार्लियामेंट में पेश करना चाहिए था Ordinance या एक तरीके से बिल कहिए, और फिर इस पर डिबेट एंड डिस्कशन होना चाहिए था। तो मैं यहां पर सिंपली दोस्तों ये कहना चाहता हूं कि Ordinance दोस्तों होता ही है जब जब पार्लियामेंट सेशन में ना हो, और इसका यहां पर पर्पज ही Ordinance का होता है कि पार्लियामेंट के बाहर जब गवर्नमेंट को कुछ करना हो तो वो Ordinance के थ्रू कर पाए। तो ये जो एक तरीके से क्रिटिसिज्म है उतना लॉजिकल मुझे नहीं लगता। लेकिन दोस्तों यहां पर यह कहा जा रहा है कि ये Ordinance जो है एंटी फार्मर है, क्योंकि दोस्तों इसके थ्रू एमएसपी प्लस बोनस जो देना होता है वो देने से गवर्नमेंट बच जाएगी। तो ये दोस्तों सही बात है। यहां पर देखिए दोस्तों, जब इंटर स्टेट को अलाउ कर देंगे और मंडी किसी तरीके का बेचने का ऑब्लिगेशन नहीं रहेगा तो फार्मर जो है एक जगह से दूसरी जगह जाकर उसको बेचने की कोशिश करेगा, और गवर्नमेंट अगर वहां पर एमएसपी के साथ ज्यादा बोनस दे रही होगी तो उस बोनस को हड़पने की कोशिश करेगा किसी और स्टेट का फार्मर, जो कि उन स्टेट के फार्मर्स के लिए एक तरीके से बेनिफिशियल नहीं हो पाएगा। तो आप समझ रहे हैं कि इस तरीके का भी जो डिबेट एंड डिस्कशन है वो शुरू हो सकता है।
स्टेट गवर्नमेंट अपने जुरिस्डिक्शन में अपने राज्य के ही फार्मर्स को कुछ एक्स्ट्रा बोनस देना भी चाहती होगी तो उसमें काफी ज्यादा डिफिकल्टी आने वाली है। इसके अलावा दोस्तों जो स्मॉल फार्मर्स हो गए उनके लिए तो अभी भी कुछ भी नहीं बचा, क्योंकि दोस्तों कोई भी कॉर्पोरेट होगा वो बिग फार्मर्स के साथ ही एक तरीके से नेगोशिएशन करेगा, क्योंकि बिग फार्मर्स जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा सप्लाई प्रोवाइड करा सकते हैं कॉर्पोरेट्स को, और जो छोटे फार्मर्स हैं वो एक तरीके से उतने बड़े कॉर्पोरेट्स को वो बेनिफिट नहीं पहुंचा सकते। तो इसके लिए दोस्तों गवर्नमेंट को सिंपली एक प्रोसीजर या एक तरीके से रूल बनाना चाहिए कि कॉर्पोरेट्स अपना 30 या 50% छोटे फार्मर से ही सामान खरीदे। इसके अलावा दोस्तों जो ये बड़ी-बड़ी कॉर्पोरेट हाउसेज हैं जो टेक्नोलॉजी लाएगी उससे स्मॉल फार्मर्स को बाहर रख सकती है और बिग फार्मर्स के साथ काम करने की कोशिश करेगी। तो गवर्नमेंट को यहां पर चाहिए कि इसके लिए भी कुछ पॉलिसी रिगार्डिंग लेकर आए, और ये काफी इंपॉर्टेंट क्रिटिसिज्म है, मैं इसको सपोर्ट करता हूं। इस पर गवर्नमेंट को जरूर कुछ ना कुछ कहना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों कुछ लोगों ने यह भी कहा कि बिहार में तो किसी भी तरीके की मंडी कमेटी नहीं है, तो वहां पर फार्मर्स क्यों डिस्ट्रेस में हैं और जो ये कॉर्पोरेट्स है वहां से सामान क्यों नहीं खरीद लेते। तो दोस्तों इसके कुछ दूसरे रीजन हो सकते हैं, उस पर हम कभी और बात करेंगे, इस पर मुझे कुछ खास रीजन मिला नहीं है। इसके अलावा दोस्तों ये भी कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट का जो ये Ordinance है वो एंटी कंज्यूमर भी बन सकता है बाद में, क्योंकि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 को अबॉलिश करने की प्रोबेबिलिटी इससे बढ़ जाएगी। क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है कि एमएसपी पे किसानों से ही अनाज खरीद के गवर्नमेंट जो है अपनी इस स्कीम के अंडर में जो देश में लोग रहते हैं, जो पुअर लोग रहते हैं, उनको देने की कोशिश करते हैं, तो उनके फूड सिक्योरिटी का क्या होगा। काफी वैलिड पॉइंट है और ये एक काफी अप्रिसिएबल क्रिटिसिज्म भी है। तो दोस्तों मैंने आपके सामने हर तरीके के व्यू पॉइंट को रख दिया है। अब दोस्तों आपको डिसाइड करना है कि इनमें कौन सही है, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट। और दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में इसको जरूर हमें बताना चाहिए। We will be very very much thankful to you. Thanks to all of you for watching this lecture till end.